पद्मावती देवी। पद्मावती देवी महालक्ष्मी के तंत्र स्वरूप के रूप में पूरे भारतवर्ष में पूजित हैं और जैन धर्म में तो इनका विशेष स्थान है। जैन धर्म में दिवाली में इनकी विशेष पूजा होती है। यहाँ की, यहाँ तक कि हर साल हम इनकी कभी भी किसी भी समय पूजन कर सकते हैं। यह महालक्ष्मी का जागृत तंत्र स्वरूप है और यह एक तरीके से पूरे भारतवर्ष में <clears throat> अलग अलग स्वरूपों में इनकी पूजा अर्चना की जाती है। यह हर प्रकार से सुख, सौभाग्य और धन धान्य की वृद्धि देने वाली देवी है। यह एक तरीके से बुरे से बुरे भाग्यहीन व्यक्ति को भी भाग्य और धन यश प्रतिष्ठा प्रदान कर सकती है। इनकी साधना से हर प्रकार का ऐश्वर्य प्राप्त होता है। आज जिस हम साधना की बात करेंगे, वह एक तरीके से रोज करने वाली साधना है और इसका विधान यह है कि पहले हम इस मंत्र को थोड़ा सा जप करके, चाहे 1100, 2100 या 10,000 के करीब जप करके इस मंत्र को थोड़ा सा सिद्ध कर लें, चैतन्य कर लें, या वैसे तो हम उसको डायरेक्ट भी जप सकते हैं, तब भी इसका प्रभाव आता ही आता है। और सुबह उठ के सुबह उठ के जब हम अपना बिस्तर पे हैं तो बिना नीचे पैर रखे हम चारों दिशाओं की तरफ मुंह करके एक एक बार इस मंत्र का जप कर लें, तो एक प्रकार से पूरा दिन हमारा सौभाग्यशाली हो जाता है। पूरा दिन हमारा को धन धान्य में वृद्धि होती है। अगर कोई बिजनेस वाला व्यक्ति है तो वह रोज प्रातःकाल उठ के सुबह उठते ही इस मंत्र का चारों दिशाओं में मंत्र जप करके फूंक मार दे तो उसे हर चारों ओर से सुख सौभाग्य धन धान्य प्राप्त होता ही रहता है। और यह क्रिया हम रोज कर सकते हैं। और वैसे चाहें तो इस मंत्र का एक माला रेगुलर जप करके भी हम उनकी पूर्ण कृपा प्राप्त कर सकते हैं। तो दोनों में से हम चाहें कुछ भी साधना में कर सकते हैं, दोनों ही प्रयोग हैं, क्योंकि पद्मावती देवी अपने आप में एक तरीके से विशिष्ट स्थान है, जागृत स्वरूपा है, बहुत ज़्यादा जागृत देवी हैं और उनकी कृपा बहुत जल्दी प्राप्त हो जाती है। तो मंत्र मैं आपको बता रहा हूँ, ओम नमो भगवती पद्मावती, ओम ह्रीम ओम श्रीम पूर्वाय दक्षिणाय पश्चिमाय उत्तराय आणपूर्य सर्वजन वश्यम कुरु कुरु स्वाहा। तो यह अपने आप में बहुत ज़्यादा चैतन्य मंत्र पद्मावती देवी का और <clears throat> बहुत ज़्यादा शक्तिशाली मंत्र भी है ये। तो इस मंत्र को आप देख सकते हैं।
ओम नमो भगवती पद्मावती, ओम ह्रीम ओम श्रीम पूर्वाय दक्षिणाय पश्चिमाय उत्तराय आणपूर्य सर्वजनम वश्यम कुरु कुरु स्वाहा। इस मंत्र का जो है आप लोगों को जप करना है और सुबह उठते ही चारों दिशाओं में इस मंत्र का जप होगा और यह जप के पश्चात संपूर्ण रूप से पद्मावती देवी का आगमन आपके घर में हो जाएगा और धन धान्य की वृद्धि इस मंत्र से होती ही है। और यह रेगुलर साधना है, इसको प्रतिदिन हम कर सकते हैं और ग्रहण काल और विशिष्ट काल में इस मंत्र को जो है हम चैतन्य कर सकते हैं।